Hello friends, I am Rachna, welcome back my YouTube channel. आज हम आपके लिए umbrella cut long gown लेकर आए हैं और ये गाउन हम हैवी वर्क वाली साड़ी में से बनाएंगे। तो उसके लिए हमने ये वर्क वाली साड़ी ली है, लेस ली है। लेस हमने वर्क के कलर के अनुसार ली है और ये हमने लाइनिंग ली है। लाइनिंग हमारी टू एंड हाफ मीटर है। अब हम आपको साड़ी की कटिंग करना बताएंगे। तो सबसे पहले हमें साड़ी में से पल्लू को कट करना होता है। पल्लू हमारा वर्क वाला होता है और इसमें से हम टॉप पार्ट कट करते हैं। तो यहाँ पे हमें साड़ी में से पल्लू को कट करना है। जब भी हम साड़ी में से कोई ड्रेस, गाउन या लहंगा बनाते हैं तो सबसे पहले हमें पल्लू की कटिंग करनी होती है। तो यहाँ पे हमने इस पल्लू को कट किया है। इसके बाद अब हमें क्या करना है, जो साड़ी में प्लेन फैब्रिक होती है साइड में, इसे भी कट करना है। सिर्फ प्लेन फैब्रिक को कट करना है। तो यहाँ पे हमने इस प्लेन फैब्रिक को भी कट कर लिया है। अब जो ये हमारी साड़ी बची है, ये हमारी फोर मीटर है और इस फोर मीटर साड़ी में से हमें जो साड़ी का वर्क है, जो साड़ी में नीचे की तरफ होता है, इस वर्क को हमें कट करना है। अब हमारा जो ये काम है वो हमारा इस वर्क को कट करना है। तो यहाँ पे हमें इसकी जो लेंथ है वो देखनी है कितनी है। तो हमारी वर्क वाली लेंथ हमारी एटीन इंच है, अठारह इंच है। तो यहाँ पे हम अठारह इंच पे मार्क करेंगे। ये तो हमें फिक्स रखनी ही रखनी है और हाफ इंच और हमें सिलाई के लिए इसमें ऐड करना है। तो यहाँ पे जो हम कट करेंगे इसे एटीन एंड हाफ इंच करेंगे। तो यहाँ पे हाफ इंच ऊपर हम एक मार्क कर रहे हैं, वो हम सिलाई के लिए कर रहे हैं। तो हमें इसे पूरा ही कट करना है फोर मीटर। जितनी हमारी ये साड़ी बची है ये हमारी फोर मीटर के करीब है, इसे हमें पूरी को ही कट करना है लास्ट तक। तो यहाँ पे मैंने इसे कट कर लिया है। तो ये हमारा फुल लेयर में है, ये हमारा ये फोर मीटर कपड़ा है। तो हमने इसे वर्क वाले हिस्से को पहले ही कट कर लिया है। इसके बाद आप इसे सेंटर से भी कट कर लें। टू मीटर हमारा बैक के लिए होगा, टू मीटर हमारा फ्रंट के लिए होगा। इसके बाद अब हम जो प्लेन फैब्रिक है उसमें से कटिंग करेंगे। तो ये हमारा जो कपड़ा है ये वर्क से ऊपर था, जो हमारा प्लेन था, इसमें से अब हमें कटिंग करनी है। तो यहाँ पे हमें इसे फुल लेयर में फोल्ड करना है। तो जो हम गाउन बना रहे हैं उसके लिए जो skirt पार्ट कट करेंगे तो वो हम सर्कल में कट करेंगे। तो यहाँ पे हमने इसे फुल लेयर में फोल्ड किया है, फोल्ड करना है। तो फोर लेयर में फोल्ड करने के बाद जो भी आपकी कमर हो, जैसे कि कमर है हमारी छत्तीस तो छत्तीस को हमें एट से डिवाइड करना है। एट से डिवाइड करेंगे तो उसका आएगा फोर एंड हाफ़ इंच। तो हमें अब फोर एंड हाफ़ इंच का सर्कल बनाना है इस कोने पर। बस आप एक बात का ध्यान रखें, जो भी आपकी कमर हो उसका आपको आठवां भाग लेना है, तभी जो कमर है वो फिक्स आ पाएगी। तो यहाँ पे हमें कोने पर इंची टेप को रखना है और फोर एंड हाफ़ इंच पे मार्क करना है। तो इसी कोने पर इंची टेप को रखते हुए हमें फोर एंड हाफ़ इंच पर मार्क करते हुए ऐसे सर्कल बनाना है। तो ध्यान रखें, वो हमें कमर का आठवां भाग लेना है। इसके बाद ये तो हमारा फिक्स आएगा, जो हमने मार्क किया है अभी, जो हमने आठवां भाग लिया है वो हमारा फिक्स आएगा। बट हमें दोनों साइडों में सिलाई लगानी है, क्योंकि दोनों साइड से जो हमारा कपड़ा है वो हमारा खुला हुआ है। तो यहाँ पे हम हाफ इंच और एक मार्क करेंगे। तो यहाँ पे हमें हाफ इंच पर इस लाइन से हाफ इंच की दूरी पर और एक लाइन ऐसे खींचनी है। ये हम इसलिए खींच रहे हैं क्योंकि जो ये साइड है, यहाँ पे ये दोनों साइडों में ये हमारा कपड़ा सिलाई में जाएगा, तो हमने इसलिए ये हाफ इंच और लाइन खींची है ताकि जो हमारा कमर है वो हमारी लूज हो सके और हम साइड में सिलाई लगा सकें। तो जो हमारा आठवां भाग है उससे तो हमारा वो फिक्स आएगा और हाफ इंच जो हम लेते हैं वो हम लूजिंग के लिए लेते हैं ताकि हम सिलाई में कपड़े को ले सकें। इसके बाद यहाँ पे हम अब इसकी लेंथ रखेंगे। तो हमें सेकंड लाइन से लेंथ लेनी है। तो हमें इसकी लेंथ 18 इंच लेनी थी, 18 इंच लेनी थी, वो इसकी 18 इंच ही आ रही है। और जो ये पर्दे हैं ये सिल के तैयार 17 इंच के होंगे, 17 इंच के ये पर्दे सिल के तैयार होंगे। तो एक इंच हमने इसमें सिलाई के लिए ऐड किया है, हाफ इंच हमारा ऊपर सिलाई में जाएगा और हाफ इंच ही हमारा यहाँ पे सिलाई में जाएगा। तो एक इंच हमने इसमें सिलाई के लिए ऐड किया है। और इसके बाद हमें कोने पर इंची टेप को रखना है और ये देखना है अट्ठारह इंच पर हमारी लेंथ कितनी आ रही है। ये हमारी ट्वेंटी थ्री इंच आ रही है, तेईस इंच आ रही है। तो ऐसे ही कोने पर इंची टेप को रखते हुए हमें तेईस इंच पर मार्क करते हुए ऐसे लाइन खींचनी है। तो वो हम इसलिए देखते हैं कि कोने पर इंची टेप को रख के कि अठारह इंच पर हमारी कितनी लेंथ आ रही है ताकि हम मार्क कर सकें। तो कोने पर इंची टेप को रखते हुए हमने ट्वेंटी थ्री इंच पर ऐसे सर्कल बनाया है। अब हम ऊपर से सेकंड लाइन से कटिंग करनी है और फिर हमें इसे यहाँ से कट करना है। और जो हमारे ये पर्दे हैं ये सिल के तैयार सत्रह इंच के होंगे और जो हमारा वर्क वाला पर्दा था वो हमारा अठारह इंच का सिल के तैयार होगा। तो टोटल गाउन का जो skirt पार्ट है वो हमारा थर्टी फाइव इंच का सिल के तैयार होगा और सिक्सटीन इंच का हमारा टॉप पार्ट सिल के तैयार होगा। तो जो हमारा ये गाउन है फिफ्टी फाइव इंच का सिल के तैयार होगा, इक्यावन इंच का ये गाउन हमारा सिल के तैयार होगा।
तो ये हमने यहाँ पे सर्कल में ये कट किया है और ये हमारी दोनों साइड में सिलाई होगी और मैं आपको एक बार इस सर्कल को भी दिखा देती हूँ कमर से ये कितना है। तो यहाँ पे हमने जब आठवां भाग लिया है, जब हम सिंगल करने के बाद ये हमारा ट्वेंटी इंच आ रहा है। तो ट्वेंटी इंच हमारा फ्रंट का हो गया, ट्वेंटी इंच हमारा बैक का हो गया। फोर इंच ये हमारा सिलाई में जाएगा, टू हमारा फ्रंट पर्दे में जाएगा, टू हमारा बैक पर्दे में जाएगा। इसके बाद रिंग वाला कपड़ा लेना है और इस कपड़े को हमें फोर लेयर में फोल्ड करना है। यहाँ पे मैंने कपड़े को फोर लेयर में फोल्ड किया है। तो फोर लेयर में फोल्ड करने के बाद इसके बाद हमें इसे यहाँ से कट करना है। एक पर्दा हमारा बैक का है और दूसरा फ्रंट का। अब हम ड्राफ्टिंग कर रहे हैं। तो यहाँ पे हमें कमर का फोर्थ लेना है। जैसे कि कमर हमारी छत्तीस है तो उसका फोर्थ हुआ नौ इंच। तो हमने यहाँ पे नाइन इंच पे एक मार्क किया है, टू इंच हम मार्जिन के लिए ऐड कर रहे हैं। तो यहाँ पे हमने टू इंच मार्जिन के लिए ऐड किया है। इस इंची टेप को हमें ऐसे लास्ट तक तिरछा करना है और एक लाइन खींचनी है। हम क्योंकि घेर फुल रख रहे हैं तो इसलिए हमने इसे पूरा ही तिरछा किया है। लेंथ मैं इसकी थर्टी फाइव इंच ले रही हूँ। जो हम ये लाइनिंग वाले पर्दे की लेंथ ले रहे हैं, थर्टी फाइव इंच हमारी ये सिल के तैयार होगी। टू इंच हमने इसमें फोल्ड करने के लिए और सिलाई के लिए ऐड किया है। तो यहाँ पे जो लेंथ है टोटल थर्टी सेवन इंच ली है और ऐसे ही हमें थर्टी सेवन इंच पे मार्क करना है और ऐसे हमें लाइन को खींचते हुए मार्क करना है। ऐसे ही हम दूसरी साइड पर भी थर्टी सेवन इंच पे मार्क करेंगे और इस लाइन को हमें ऐसे मिलाना है। अब हमें इसकी कटिंग करनी है। जो हमारा गाउन है उसका जो skirt पार्ट है वो थर्टी फाइव इंच का सिल के तैयार होगा, पैंतीस इंच का हमारा ये skirt पार्ट सिल के तैयार होगा। तो हमने टू इंच इसमें फोल्ड करने के लिए और सिलाई के लिए ऐड किया है। तो यहाँ पे हमने जो लाइनिंग में लेंथ ली है वो थर्टी सेवन इंच ली है। तो यहाँ पे हमने ये लाइनिंग भी कट कर ली है। इसके बाद हम आपको टॉप की कटिंग करना बताएंगे। तो उसके लिए हमने ये पल्लू वाला कपड़ा लिया है और इसे हमने फोर लेयर में फोल्ड किया है। हमने इसे ऐसे फोल्ड किया है। जो वर्क वाली साइड है वो हमारी बॉटम पार्ट पर आएगी टॉप में। तो यहाँ पे हमने इसे ऐसे फोल्ड किया है। लेंथ हमें बॉटम पार्ट से ही लेनी है, वर्क वाले हिस्से से हमें लेंथ लेनी है। तो जो हमारे ये पर्दे होंगे ये हमारे सिक्सटीन इंच के सिल के तैयार होंगे। तो हम हाफ इंच इसमें सिलाई के लिए ऐड कर रहे हैं। सिर्फ शोल्डर पर ही हाफ इंच सिलाई में जाएगा, बॉटम पार्ट से इसमें सिलाई में नहीं जाएगा। तो इसलिए मैंने length sixteen and half inch ली है। और अब हमें इस कपड़े को ऊपर से कट करना है। यहाँ पे हम इस कपड़े को कट करेंगे।
अब हम ड्राफ्टिंग करना शुरू कर रहे हैं। तो यहाँ पे हम तीरा सेवन इंच ले रहे हैं। तो वन साइड की तरफ से हमें एक मार्क सेवन इंच पे करना है। इसके बाद आर्म होल्स की जो लेंथ है वो भी हम सेवन इंच ही ले रहे हैं। शोल्डर लेने के बाद हमें आर्म होल्स की लेंथ लेनी है, वो हम सेवन इंच ले रहे हैं और ऐसे हमें एक लाइन खींचनी है। आर्म होल्स की लेंथ के बाद अब हमें यहाँ पे चौड़ाई लेनी है। जो भी आपकी चौड़ाई हो आप उसका फोर्थ लें। तो चौड़ाई जैसे कि हमारी है चालीस, तो चालीस का फोर्थ हुआ टेन इंच, दस इंच। तो यहाँ पे हमें दस इंच पे एक मार्क करना है, वन इंच हम सिलाई के लिए ऐड कर रहे हैं। और यहाँ पे हमें कमर का फोर्थ लेना है। जैसे कि कमर है छत्तीस, तो छत्तीस का फोर्थ हुआ नाइन और यहाँ पे भी हम वन इंच सिलाई के लिए ऐड कर रहे हैं। और इस लाइन को हमें ऐसे आर्म होल्स की तरफ मिलाना है। इसके बाद अब हमें आर्म होल्स की ड्राफ्टिंग करनी है। आर्म होल्स की लेंथ है सेवन इंच, तो सेवन का जो सेंटर है वो है थ्री एंड हाफ इंच। तो यहाँ पे हमें थ्री एंड हाफ इंच पे मार्क करना है। यहाँ पे हमें वन एंड हाफ इंच पे मार्क करना है, डेढ़ इंच पर, और हमें गोलाई करनी है। ये हमारे बैक आर्म होल्स की ड्राफ्टिंग होती है। इसके बाद अब हम आपको फ्रंट आर्म होल्स की ड्राफ्टिंग करना बताएंगे। जो मार्क हमने थ्री एंड हाफ इंच पे किया था, हाफ इंच हम गले की तरफ करेंगे और हाफ इंच हमें यहाँ पे मार्क करना है। और जो हमने सेंटर पे मार्क किया था इसे हम ऐसे ऊपर की तरफ मिलाएंगे यहाँ पे, और फिर हमें गोलाई करनी है। ये ड्राफ्टिंग हमारे फ्रंट आर्म होल्स की होती है। इसके बाद अब हम गले की ड्राफ्टिंग करना बताएंगे। गले की चौड़ाई मैं यहाँ पे थ्री इंच ले रही हूँ, तो यहाँ पे हमें थ्री इंच पे एक मार्क करना है। इसके बाद जो गले की लेंथ है वो मैं फोर इंच ले रही हूँ, तो यहाँ पे हम फोर इंच पर एक लाइन खींचेंगे और ऐसे हमें बॉक्स बनाना है और हाफ इंच पे हमें गोलाई करनी है। तो बैक और फ्रंट गले में बराबर ही रख रही हूँ, तो मैंने ऐसे साथ में ही ड्राफ्टिंग की है। इसके बाद एक मार्क हम आर्म होल्स की तरफ करेंगे हाफ इंच और गले की तरफ हम इसे तिरछा करेंगे। ड्राफ्टिंग हो गई है, अब हम कटिंग कर रहे हैं। बैक और फ्रंट गले हम साथ में ही कट कर रहे हैं। इसके बाद हमें शोल्डर की तरफ से कटिंग करनी है और फिर हमें बैक आर्म होल्स की कटिंग करनी है और इसके बाद हमें इसे साइड से कट करना है। और अब हमें एक पर्दे को अलग करना है, जो हमारा बैक पर्दा होगा। बैक पर्दे को हमें अलग करना है और फ्रंट पर्दे को हमें अच्छे से फोल्ड करना है और फ्रंट आर्म होल्स की अब हमें कटिंग करनी है। तो जो हमारे टॉप पार्ट है इसके पर्दे हमने कट कर लिए हैं और ऐसे ही पर्दे आपको लाइनिंग में से कट करने हैं, एक बैक पार्ट के लिए और दूसरा फ्रंट पार्ट के लिए। तो ऐसे ही आप टू पर्दे लाइनिंग में से कट कर लें।
यहाँ पे मैंने लाइनिंग में से टू पर्दे कट किए हैं और बस एक बात आपको ध्यान रखनी है, इन पर्दों में हमें सेवनटीन इंच लेंथ लेनी है। वर्क वाले पर्दे हमने सिक्सटीन एंड हाफ़ इंच के लिए थे और प्लेन पर्दे हमने सेवनटीन इंच लिए हैं। लाइनिंग वाले पर्दों में आपको वन इंच सिलाई के लिए ऐड करना है। वर्क वाले पर्दों में आपको हाफ़ इंच सिलाई के लिए ऐड करना है। बस इसी बात का आप ध्यान रखें। ड्राफ्टिंग कटिंग हो गई है। अब हम आपको सिलना बता रहे हैं। हमने टॉप का फ्रंट पर्दा लिया है, लाइनिंग वाला, इसे हमने उल्टा रखा है। इसके बाद हमने वर्क वाला पर्दा लिया है, इसे भी हमें इसके ऊपर ऐसे उल्टा रखना है। गले की तरफ और आर्म होल्स की तरफ हमें सिलाई लगानी है। ध्यान रखें दोनों आर्म होल्स की तरफ और गले की तरफ सिलाई लगानी है। यहाँ पे हमने गले की तरफ और आर्म होल्स की तरफ सिलाई लगा ली है। इसके बाद अब हमें इसमें छोटे-छोटे कट लगाने हैं। कट हम इसलिए लगाते हैं ताकि हम इस पर्दे को सीधी तरफ फोल्ड करें तो इसमें झोल ना आए। तो जैसे हमने यहाँ पे कट लगाया है, ऐसे ही आप गले में कट लगा लें, ऐसे ही दूसरे आर्म होल्स पे कट लगा लें। यहाँ पे मैंने ये कट लगा लिए हैं। इसके बाद वर्क वाले पर्दे को मैं फ्रंट साइड में सीधा करूँगी। तो ये हम शोल्डर की तरफ से यहाँ सीधा कर रहे हैं, शोल्डर पे हमने सिलाई नहीं लगाई है। तो हमें इसे अच्छे से सीधा करना है। सीधा करने के बाद आप इसके ऊपर प्रेस कर लें और फिर आपको आर्म होल्स की तरफ और गले की तरफ सिलाई लगानी है। ये सिलाई हम इसलिए लगाते हैं ताकि हमारे ये दोनों पर्दे अच्छे से फिक्स हो जाएं और फिनिशिंग भी अच्छे से आए। तो यहाँ पे मैंने ये सिलाई लगा ली है। तो यहाँ पे मैंने टॉप का फ्रंट पर्दा तैयार कर लिया है। ऐसे ही आप बैक पर्दे को तैयार कर लें। अब हम आपको गाउन के skirt पर्दे तैयार करने बताएंगे। अब हम ये पर्दे तैयार करेंगे। पहले हमें ये जो हमने सर्कल में कट किया था ये वाला पर्दा लेना है और जो इसका बॉटम पार्ट है यहाँ पे हमें वर्क वाला हिस्सा जोड़ना है। तो आप ध्यान रखें ये वर्क वाला हिस्सा जोड़ रहे हैं हम। तो यहाँ पे इस पर्दे को हमें सीधा रखना है, वर्क वाले पर्दे को हमें इसके ऊपर ऐसे उल्टा रखना है और यहाँ पे हम सिलाई लगाएंगे। तो ऐसे हमें पर्दे को रखते हुए ये सिलाई लगानी है। सर्कल वाले पर्दे को हमें सीधा रखना है और वर्क वाले पर्दे को हमें इसके ऊपर ऐसे उल्टा रखना है और ये हमें सिलाई लगानी है। ध्यान रखें सिलाई हमारी एक ही सीध में होनी चाहिए, ऐसे आप पूरे में ही ये सिलाई लगा लें। तो यहाँ पे मैंने इसमें पूरे में ये सिलाई लगा ली है और जो सर्कल वाला पर्दा था इसमें मैंने ये वर्क वाला पर्दा जोड़ लिया है। अब इसके बाद यहाँ पे हमें इसमें लेस लगानी है। वो लेस हम इसलिए लगा रहे हैं ताकि जो हमारी ये सिलाई है ये दिखाई ना दे। तो यहाँ पे हमें लेस को रखना है और ये सिलाई वाली लाइन को हमें ऐसे कवर करते हुए लेस को रखना है और सिलाई लगानी है। ध्यान रखें ये सिलाई वाली लाइन हमें दिखाई नहीं देनी चाहिए।
अब हमें लेस को रखना है और सिलाई लगानी है। ये सिलाई हमें लास्ट तक लगानी है और मैं आपको कम ही दिखा रही हूँ, वो इसलिए कि हमारी वीडियो काफ़ी बड़ी हो जाएगी। तो यहाँ पे हमने पूरे में एक साइड में सिलाई लगा ली है। इसके बाद अब हमें दूसरी साइड में सिलाई लगानी है। तो यहाँ पे हम दूसरी साइड में सिलाई लगा रहे हैं। पर्दे को हमें अच्छे से करते हुए ये सिलाई लगानी है और ये सिलाई भी आप पूरी ही लगा लें। तो यहाँ पे हमने इस लेस को लगा लिया है। हमने क्या किया था, सर्कल वाले पर्दे में हमने ये वर्क वाला पर्दा जोड़ा था। इसके बाद हमने इस लेस को लगाया था। लेस लगाने से हमें ये सिलाई भी दिखाई नहीं देगी और जो गाउन है इसमें लुक भी बहुत अच्छी आएगी। इसके बाद अब हमें लाइनिंग वाला पर्दा लेना है और इस लाइनिंग वाले पर्दे को हमें सीधा रखना है और इस वाले पर्दे को जो हमने अभी तैयार किया था इसे भी हमें सीधा रखना है और यहाँ पे हमें सिलाई लगानी है। यहाँ पे हमने लाइनिंग वाले पर्दे में इस पर्दे को जोड़ लिया है और अब हमें लाइनिंग वाले पर्दे को बॉटम पार्ट से फोल्ड करना है। तो यहाँ पे हम इसे डेढ़ इंच के करीब फोल्ड करेंगे क्योंकि हमने यहाँ पे टू इंच कपड़ा अधिक लिया था। हाफ इंच हमारा ऊपर सिलाई में जाएगा, डेढ़ इंच हमें यहाँ पे फोल्ड करना है। पहला फोल्ड हाफ इंच पे करना है, दूसरा फोल्ड हमें एक इंच पे करना है। टोटल हमें डेढ़ इंच कपड़े को फोल्ड करना है। तो यहाँ पे हमने इस कपड़े को डेढ़ इंच के करीब फोल्ड किया है। तो जो हमारी ये साड़ी वाला पर्दा है इसमें हमें यहाँ पे फोल्ड करने की ज़रूरत नहीं है। लाइनिंग वाले पर्दे को हमने बॉटम पार्ट से फोल्ड किया है तो हमारा ये पर्दा तैयार हो गया है। तो यहाँ पे हम फोल्ड करेंगे और सेंटर से हमें इसे कट करना है। तो यहाँ पे हमने सेंटर से कट किया है। अब हमें टॉप का पर्दा लेना है और टॉप के पर्दे को भी हमें सेंटर से ही कट करना है। जैसे हमने skirt पार्ट का पर्दा कट किया था सेंटर से, ऐसे ही हमें टॉप के पर्दे को ऐसे फोल्ड करना है लाइनिंग वाले को और इसे हमें सेंटर से कट करना है। यहाँ पे मैंने लाइनिंग वाले पर्दे को सेंटर से कट किया है। skirt वाले पर्दे को हमें सीधा रखना है और जो हमारे टॉप वाला पर्दा है इसे हम ऐसे उल्टा रखेंगे। ध्यान रखें जो हमारा वर्क वाला पर्दा है ये हमें नहीं सिलना है। इस पर्दे को हम ऐसे अलग करेंगे और लाइनिंग वाले पर्दे को हमें ऐसे रखना है और सिलाई लगानी है। तो यहाँ पे हम सिलाई लगा रहे हैं। ध्यान रखें सिलाई हमारी एक ही सीध में आनी चाहिए, सिलाई को आप टेढ़ा ना करें। यदि आप सिलाई एक सीध में लगाएंगे तो फिनिशिंग अच्छे से आएगी। तो यहाँ पे हमने ये सिलाई लगा ली है। इसके बाद अब हम इस पर्दे को ऐसे सीधा करेंगे। सीधा करने के बाद वर्क वाले पर्दे को हमें अच्छे से रखना है और इसके ऊपर अब हमें सिलाई लगानी है। इसलिए हमने वर्क वाले पर्दे में हाफ इंच कम लिया था क्योंकि हमारा यहाँ पे सिलाई में नहीं जाएगा, सिर्फ हमें ऊपर ही सिलाई लगानी है।
तो जैसे हमने ये सिलाई लगाई है तो जो हमारा ये वर्क है, ये भी पूरा आया है और गाउन में लुक भी बहुत अच्छे से आई है। इसके बाद ऐसे ही आप बैक पर्दे को तैयार कर लें। फ्रंट पर्दा हमने आपको तैयार करना बताया था, बैक पर्दा आप तैयार कर लें। इसके बाद फ्रंट पर्दे को हमें सीधा रखना है, बैक पर्दे को हमें इसके ऊपर ऐसे उल्टा रखना है और शोल्डर पे सिलाई लगानी है। यहाँ पे हमने शोल्डर पर सिलाई लगा ली है। इसके बाद आपको दोनों साइडों में सिलाई लगानी है। तो यहाँ पे हम सिलाई लगा रहे हैं। ध्यान रखें, सिलाई आपको अपने मेज़रमेंट के अकॉर्डिंग लगानी है। ऐसे ही आप दूसरी साइड में भी सिलाई लगा लें। तो यहाँ पे हमने दोनों साइडों में सिलाई लगा ली है। तो जो हमारा ये गाउन है, ये हमारा कंप्लीट हो गया है। अब हम आपको इसे रख के भी दिखाते हैं। जो हमारा ये गाउन है, इसकी लुक बहुत ही सुंदर आई है। इस तरह आप वर्क वाली साड़ी में से बहुत ही सुंदर गाउन डिज़ाइन कर सकती हैं। इसी साड़ी में से मैंने आपको लहंगे की ड्राफ्टिंग कटिंग भी बताई थी और आज मैंने आपको गाउन बनाना बताया है। तो ऐसे ही आप वर्क वाली साड़ी में से बहुत सुंदर गाउन डिज़ाइन कर सकती हैं। इससे लुक भी बहुत अच्छी आएगी। और फ्रेंड्स, यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।